नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम उज्जवल और आप देख रहे हैं MyPathshala. और आज के दिन टाइम एंड वर्क का कंसेप्ट का आखिरी लेक्चर लेने वाला हूँ। वर्क और मजदूरी, ये आज हमारा टॉपिक है जिस पे हम बहुत सारे क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे। इसमें बहुत सारे जो है क्वेश्चन बनते हैं। अभी तक हमने जो प्रैक्टिस किया है टाइम एंड वर्क में, वो हमने देखा है कि लोग काम कर रहे हैं, कितने दिनों में काम कर रहे हैं, काम कितना पूरा हो रहा है, कब पूरा हो रहा है, कब लोग आ रहे हैं, कब लोग जा रहे हैं। आज की क्लास में जो हम कवर करने वाले हैं वो ये कवर करने वाले हैं कि अगर दो लोग काम कर रहे हैं, किसी काम का ठेका लेते हैं और उस पूरे ठेके का जो पैसा है वो कुछ एक्स डिसाइड होता है, एक्स अमाउंट डिसाइड होता है, तो पैसा काम के साथ कैसे बढ़ता है और इससे रिलेटेड किस तरीके के आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो आज के दिन सिर्फ यही टाइप और वैरायटी हम लोग कवर करेंगे। अगर आप में से कोई नया बच्चा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को हिट कर लीजिएगा और सीक्वेंस में वीडियोस को देखिए। प्लेलिस्ट में मैं चैप्टर बाय चैप्टर कोर्सेज बना रहा हूँ, आपको बहुत मज़ा आएगा, यकीन जानिए। अगर आप सीक्वेंस से पढ़ना स्टार्ट करेंगे आप सब कुछ सीख जाएंगे। आज जो हमें सीखना है वो सीखना है वेजेस को। वेजेस को हिंदी में मजदूरी बोलते हैं। वेजेस को हिंदी में मजदूरी बोलते हैं और मजदूरी वही लोग करते हैं जो लोग मजबूर होते हैं। मजबूर मत बनिए ताकि आपको मजदूरी ना करना पड़े। सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि वेजेस कैसे डिफाइंड होता है। वेजेस हमेशा प्रोपोर्शनल होता है, ध्यान रखिएगा। इक्वल का साइन यहाँ से हटा के चलेंगे या प्रोपोर्शनल का साइन लेके चलेंगे, इसी में पूरा गेम होना है। वेजेस जो होता है वो प्रोपोर्शनल होता है टोटल वर्क के, टोटल वर्क के। और टोटल वर्क आपको पता है कि ये किसके बराबर होता है, ये efficiency into number of days के, नंबर ऑफ डेज के गुणनफल के बराबर होता है टोटल वर्क। तो जो वेजेस होगा वो इफिशियंसी और नंबर ऑफ डेज के गुणनफल के प्रोपोर्शनल होगा। अगर मैं बोलूँ कि टाइम अगर फिक्स कर दिया जाए, टाइम अगर कांस्टेंट कर दिया जाए, टाइम अगर कांस्टेंट कर दिया जाए या नंबर ऑफ डेज अगर कांस्टेंट कर दिया जाए, तो जो मजदूरी होगी, जो वेजेस होगा वो किसके प्रोपोर्शनल हो जाएगा, वो इफिशियंसी के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। किसके प्रोपोर्शनल हो जाएगा, इफिशियंसी के। अगर इफिशियंसी हम वन कर दें तो जो वेजेज होगा वो नंबर ऑफ डेज के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। ये कुछ ऐसे ही है। तो जब भी क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन को आपको देखना है, जैसे जो मजदूर जितना ज़्यादा से ज़्यादा दिन काम करेगा उतना ज़्यादा उसकी मजदूरी बनेगी। जो मजदूर ज़्यादा इफिशियंट होगा उतना ही ज़्यादा उसका जो है मजदूरी बनेगी। ज़्यादा इफिशियंसी, ज़्यादा नंबर ऑफ डेज, दोनों का मल्टीपल, ज़्यादा मजदूरी, इस तरीके से ये काम करता है।
बस इतना ही इसकी बेसिक्स है, इससे ज़्यादा इसकी बेसिक्स नहीं है। क्वेश्चन के माध्यम से ये समझेंगे कि ये जो बेसिक है ये इम्प्लीमेंट कैसे करते हैं निकालते वक्त। जैसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने, ज़रा ध्यान से देखिएगा। पीयूष अकेले एक कार्य को आठ दिनों में पूरा कर सकता है और अरुण अकेले उसी कार्य को चौदह दिनों में पूरा कर सकता है। यदि उन दोनों को कार्य को पूरा करने के लिए चौवालीस हजार रुपये मिलते हैं तो पीयूष का हिस्सा क्या है? पीयूष अकेले एक कार्य को आठ दिनों में पूरा कर सकता है और अरुण अकेले उस कार्य को चौदह दिनों में पूरा कर सकता है। यदि उन दोनों दोनों को कार्य को पूरा करने के लिए चौवालीस हजार रुपये मिलते हैं तो पीयूष का हिस्सा कितना है और पीयूष का हिस्सा कितना है और अरुण का हिस्सा कितना है। इसमें आप ध्यान से देखो, जो वेज होता है, अभी हम लोगों ने बेसिक डेफिनेशन क्या पढ़ी, वेज जो होता है ये प्रोपोर्शनल होता है टोटल वर्क के, ये प्रोपोर्शनल होता है टोटल वर्क के, या इसको ये कह दो कि ये किस चीज़ के प्रोपोर्शनल होता है, इफिशियंसी के इनटू नंबर ऑफ डेज के, नंबर ऑफ डेज के, नंबर ऑफ डेज के। काम दोनों समान ही कर रहे हैं। पीयूष अकेले एक कार्य को आठ दिनों में पूरा कर सकता है और अरुण अकेले उसी कार्य को चौदह दिनों में पूरा कर सकता है। यदि उन दोनों को कार्य को पूरा करने के लिए चवालीस हजार रुपये मिलते हैं तो पीयूष का हिस्सा कितना है, ये पूछा जा रहा है। ध्यान से देखिएगा, पीयूष किसी काम को कितने दिन में पूरा कर लेता है, आठ दिनों में पूरा कर देता है। और अरुण उस काम को कितने दिन में करता है, अरुण की अगर बात करें तो अरुण उसी काम को चौदह दिनों में पूरा कर लेता है। अगर इनकी एफिशिएंसी निकालना चाहे तो हम हमेशा टोटल वर्क मानते हैं। टोटल वर्क कैसे मान लेते हैं, आठ इंटू चौदह का मल्टीपल मानते हैं, मतलब छप्पन हो जाएगा, आठ सते छप्पन, चौदह चौका छप्पन। पीयूष की एफिशिएंसी सात हो जाएगी, अरुण की एफिशिएंसी चार हो जाएगी। पीयूष की एफिशिएंसी सात हो जाएगी, अरुण की एफिशिएंसी चार हो जाएगी, ठीक है ना। अब एक बात ध्यान से देखिएगा कि जो इनका वेज है चौवालीस हजार, वो किस रेशियो में बंटना है, वो किस रेशियो में बंटना है। हम क्या काम करेंगे, हम, हम ये मान लेते हैं पीयूष और जो अरुण है काम करना स्टार्ट करते हैं। पीयूष और अरुण दोनों काम करना चालू करते हैं, कुछ एक्स दिन काम करते हैं। क्या काम करते हैं, कुछ एक्स डेज काम करते हैं, और ये जो छप्पन यूनिट काम खत्म करना है वो उन्होंने खत्म कर लिया, वो उन्होंने खत्म कर लिया। हमें दिन नहीं निकालना है, लेकिन हमें एक बात ये पता है कि जब इन दोनों को काम दिया जाएगा तो दोनों एक साथ काम करना स्टार्ट करेंगे, दोनों समान दिनों तक काम करेंगे। मतलब इस केस में जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, टाइम आपका क्या है, टाइम आपका फिक्स है। अकेले करते तो आठ दिनों में पूरा कर लेते, अकेले करता अरुण तो चौदह दिनों में पूरा कर लेता, पीयूष आठ दिनों में, अरुण चौदह दिनों में कर लेता। लेकिन काम दोनों को मिल के एक साथ खत्म करना है। एक साथ खत्म करने का मतलब है जितना दिन पीयूष खत्म करेगा उतना दिन अरुण भी काम करके काम खत्म करेगा, दोनों साथ काम करते मतलब टाइम फिक्स है। तो अगर टाइम फिक्स कर दिया जाए तो वेज किस रेशियो में डिवाइड होगा, वेज फिर अगर हम यहाँ पे टाइम अगर फिक्स कर दें, efficiency into number of days, दोनों का नंबर डेज अगर फिक्स कर दे तो उनके एफिशिएंसी के रेशियो में डिवाइड होगा। तो अगर मैं बोलूं अरुण का जो वेज है, वेज ऑफ अरुण Upon wage of Piyush. Arun का वेज और पीयूष का वेज का अगर रेशियो निकाले तो इनके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। ये किसके बराबर होगा, किस अनुपात में बटेगा, ये सात चार में बटेगा, मतलब पीयूष का सात बटेगा, अरुण का चार। जिस रेशियो में उनकी इफिशियंसी होगी उसी रेशियो में बटेगा। अब हमको ये पता है कि इसका जो वेज होगा वो चार यूनिट होगा, तो पीयूष का जो वेज होगा वो सात यूनिट होगा। इन दोनों का अगर सम निकाले तो ग्यारह हो जाएगा। इस ग्यारह यूनिट की मतलब टोटल की जो वैल्यू दी हुई है ये चौवालीस हजार ही रुपए बांटना है। कितना बांटना है, चौवालीस हजार रुपए बांटना है। तो एक को चार के रेशियो में मिलेगा, एक के सात के रेशियो में मिलेगा। टोटल रेशियो कितना हो गया, ग्यारह, मतलब टोटल सम ग्यारह हो गया। ग्यारह की वैल्यू चौवालीस हजार दी हुई है तो एक की वैल्यू चार हो जाएगी, चार की वैल्यू सोलह हजार हो जाएगी, सात की वैल्यू सात चौक अट्ठाईस हजार हो जाएगी। तो किसका पूछा है, पीयूष का हिस्सा पूछा है, तो पीयूष का हिस्सा सात होगा, सात की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अट्ठाईस हजार, अट्ठाईस हजार। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि दोनों सेम दिनों तक काम करेंगे एक साथ अगर वो काम करते हैं। सवाल में ये दिया गया है, ये जो दिया गया है कोई आठ दिन में काम कर सकता है, कोई चौदह दिन में काम कर सकता है, वो उनकी क्षमता निकालने के लिए दिया गया, उनकी इफिशियंसी निकालने के लिए दिया गया है। क्योंकि समान दिनों तक काम कर रहे हैं तो अगर समान दिनों तक काम करेंगे तो जो उनके वेज बटेंगे उनकी क्षमता के हिसाब से बचेंगे। जो ज़्यादा क्षमता वाला बंदा होगा वो ज़्यादा काम करेगा, जो कम क्षमता वाला बंदा होगा वो कम काम करेगा। सिंपल सी बात थी। चलो अगले सवाल को देखते हैं। ए और बी ने एक साथ काम किया और पंद्रह दिनों के लिए कुल अट्ठारह हजार रुपये प्राप्त किए। ए और बी एक साथ काम कर रहे हैं, पंद्रह दिन तक काम कर रहे हैं, कुल अट्ठारह हजार रुपये प्राप्त किए। कार्य में ए की दक्षता बी की दक्षता की पांच गुनी थी। ए की दैनिक मजदूरी ज्ञात कीजिए। देखो दोनों पंद्रह दिन तक काम करते हैं तो पंद्रह दिन काम कर रहे हैं तो दिन तो सेम हो गया। दिया हुआ है कि ए की क्षमता बी की क्षमता की पांच गुनी है। ए की क्षमता जो बी की क्षमता है, इफिशियंसी ऑफ ए और इफिशियंसी ऑफ बी का अगर रेशियो निकाले तो ये पांच है, ये वन है, मतलब बी की अगर एक है तो ए की जो है पांच है। यही दिया ना, ए की दक्षता बी की दक्षता की पांच गुनी है, तो इनकी क्षमता के रेशियो में इनका वेज बचेगा। तो इन दोनों के रेशियो का सम छः है, तो छः यूनिट की वैल्यू अट्ठारह हजार रुपये दी हुई है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन हजार हो जाएगी। अब देखो ए की पूछी या बी की पूछी, बी की बतानी हो तो वो तीन हजार इसके पास आएगा और इसको बात करें तो ये पंद्रह हजार आएगा इसके पास, क्योंकि समान दिन तो काम करते हैं तो इनकी दक्षता के हिसाब से इनका वेज बचेगा बटेगा। तो एक ही दैनिक मजदूरी बतानी है, एक ही दैनिक मजदूरी अपनी कितनी है, अट्ठारह हजार रुपये है। ए की दक्षता बी की दक्षता की पांच गुनी थी, ए की दैनिक मजदूरी रुपए में क्या है, ए की दैनिक मजदूरी जो है पाँच से पंद्रह हजार रुपये होगी, बी की तीन हजार रुपये होगी। ऑप्शन गलत दिया हुआ है। ए और बी ने एक साथ काम किया और पंद्रह दिनों के लिए कुल अट्ठारह हजार रुपये प्राप्त किए। कार्य में ए की दक्षता बी की दक्षता की पांच गुनी थी, ए की दैनिक मजदूरी क्या होगी, ऑप्शन गलत दिया हुआ है, ए की दैनिक मजदूरी पंद्रह हजार रुपये होगी, ए की दैनिक मजदूरी पंद्रह हजार होगी। ऑप्शन गलत दिया हुआ है, ऑप्शन हटा लीजिएगा।
इफिशियंसी जो ए की होगी वो पाँच गुनी इफिशियंसी बी की, टोटल की सम छः और छः की वैल्यू अट्ठारह हज़ार है, और अगर अट्ठारह हज़ार को फिर से अगर निकालेंगे तो पाँच की वैल्यू पंद्रह हज़ार हो जाएगी, एक की वैल्यू तीन हज़ार हो जाएगी। तो जो ए को पैसा मिलेगा वो पंद्रह हज़ार मिलेगा, बी को जो पैसा मिलेगा वो तीन हज़ार रुपये मिलेगा। ऑप्शन सही नहीं है, ऑप्शन को इग्नोर कीजिएगा, ठीक है ना। इसके आगे चलते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। ए और बी एक कार्य को क्रमशः छः दिनों और आठ दिनों में कर सकते हैं। सी की मदद से उन्होंने कार्य को तीन दिनों में पूरा किया और अट्ठारह सौ अड़तालीस रुपये कमाए। सी का हिस्सा क्या था? देखो लिख रहा है ए और बी एक कार्य को क्रमशः छह दिनों और आठ दिनों में कर सकते थे, सी की मदद से उन्होंने कार्य को तीन दिनों में पूरा कर लिया। यहां तक जो चीज है ना, सिर्फ इफिशियंसी निकालने के लिए दिया है, इफिशियंसी निकालने के लिए दिया है, क्योंकि ए बी और सी एक साथ काम करेंगे तो समान दिन काम करेंगे, रेशियो निकालना पड़ेगा उनकी क्षमताओं का, और वो जब क्षमता का रेशियो निकल जाएगा उसी रेशियो में अठारह सौ अड़तालीस को बांट देना है। तो हम इसको अगर ऐसे ले, ए ने किसी काम को छः दिन में किया, बी ने किसी काम को आठ दिन में किया, सी का हमने पता नहीं कितने दिन में किया, अगर वो अकेले करता तो। लेकिन हमें एक बात पता है कि A plus B plus C ने जब काम किया तो ये काम कितने दिन में खत्म हुआ, तीन दिन में खत्म हो गया। अगर मैं इनका रेशियो लूं तो चौबीस रेशियो आ जाएगा। चौबीस रेशियो में अगर बात करूं तो इसकी जो क्षमता आएगी, ए की क्षमता आ जाएगी चार छंग छः चौका चौबीस, चार जाएगी, इसकी जो क्षमता आएगी तीन आएगी, और इसकी जो क्षमता आएगी तीन उठे चौबीस आठ हो जाएगी। तो चार दिन सात ये हो गया, मतलब सी की क्षमता कितनी रही होगी, सी की क्षमता एक रही होगी, इसका मतलब ये चौबीस दिनों में काम करता होगा, तभी तो चार तीन सात एक आठ, आठ जुड़ के आ जाएगा। अब हमको ए की क्षमता पता चल गई, बी की क्षमता पता चल गई, सी की क्षमता पता चल गई, तो अट्ठारह सौ अड़तालीस रुपये इसी रेशियो में बटेंगे, अट्ठारह सौ अड़तालीस रुपये इसी रेशियो में बनेंगे, मतलब चार तीन सात एक आठ की जो वैल्यू है, आठ की वैल्यू अट्ठारह सौ अड़तालीस है, आठ की वैल्यू अट्ठारह सौ अड़तालीस है। तो हमको क्या बताना है, एक की वैल्यू बतानी है, एक की वैल्यू बतानी है तो मतलब आठ से भाग दो, एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आठ दूनी सोलह, आठ त्रिक चौबीस, आठ एक कमा दो सौ इकतीस रुपये हो गए एक की वैल्यू, और यही सी का हिस्सा होगा, सी का हिस्सा दो सौ इकतीस रुपये का होगा, ऑप्शन ए सही होगा। अगर इसका बोलता तो इसमें तीन का गुणा करना होता, ए का बोलता हिस्सा कितना होता तो इसमें चार का गुणा करना होता। बस यही सिंपल सा सवाल है, आपको ये समझना है कि इसमें समय जो है ना वो तीनों A plus B plus C तीनों एक साथ काम करके काम खत्म करते हैं, तो ए भी जितने दिन काम करेगा, बी भी उतने दिन काम करेगा, सी भी उतने दिन काम करेगा, तो जो पैसा बटेगा उनकी क्षमताओं के रेशियो के हिसाब से बटेगा। अगर क्षमताओं का रेशियो चार तीन वन है तो उनके पैसों का रेशियो भी चार तीन वन के हिसाब से होगा। चलो आगे का सवाल करते हैं, अगला वाला बढ़िया मस्त क्वेश्चन। प्रतिदिन छह घंटे काम करने वाले पंद्रह व्यक्ति नौ सौ रुपये कमाते हैं, बीस व्यक्ति प्रतिदिन दस घंटे काम करके कितना पैसा कमा सकते हैं? प्रतिदिन छह घंटे काम करने वाले पंद्रह व्यक्ति नौ सौ रुपये कमाते हैं। अब यहां पे ध्यान से देखोगे तो टोटल वर्क का हिसाब किताब है। पंद्रह दिन पंद्रह व्यक्ति अगर छह घंटे डेली काम करेंगे तो कितना यूनिट काम करेंगे, पंद्रह छक्का नब्बे, नाइन्टी यूनिट का जो वेज है वो कितना है, वो नौ सौ है। मतलब एक यूनिट के लिए जो पैसा मिल रहा है वो दस रुपए मिल रहा है।
तो पूछ रहा है 20 व्यक्ति प्रतिदिन 10 घंटे काम करेंगे, मतलब 200 यूनिट काम करेंगे। 200 यूनिट का वेज कितना हो जाएगा? 200 यूनिट का वेज हो जाएगा 10 गुणे 200, मतलब 2000 रुपये हो जाएगा। इतना ही सिंपल था, 2000। पहले ही डेफिनेशन यही थी, जो वेज होता है वो क्या होता है, वो directly proportional to total work के होता है। कितना होता है? टोटल वर्क के होता है। तो इस यहाँ पे अगर टोटल वर्क निकालोगे तो छः गुणे पंद्रह, पंद्रह छक्का नब्बे यूनिट, नब्बे यूनिट का पैसा नौ सौ रुपये है, तो बीस गुणे दस, दो सौ यूनिट का पैसा दो हज़ार रुपये होगा। बस इतना ही साधारण और सिंपल सा क्वेश्चन था। अगला सवाल है, छह पुरुष या पांच महिलाएं दो दिनों में चौदह हजार आठ सौ बीस रुपए कमाते हैं, एक दिन में चार महिलाएं और छह पुरुष कितना कमाएंगे? छह पुरुष या पांच महिलाएं दो दिनों में, छह पुरुष या पांच महिलाएं दो दिनों में चौदह हजार आठ सौ बीस रुपए कमाते हैं। तो मैं ये कहूं कि छह पुरुष जो होते हैं, छह मैन पांच वुमेन के इक्वल है, या मैन और वुमेन का अगर रेशियो निकालूं, लिखा ना छह पुरुष या पांच महिलाएं, तो इनकी जो इफिशियंसी का रेशियो हो जाएगा पांच रेशियो छह हो जाएगा, यही है ना। ध्यान से देखिएगा, ये इनकी इफिशियंसी का रेशियो है और ये कितने दिन काम करते हैं, ये दो दिन काम करते हैं। तो हम अगर टोटल वर्क अगर डिफाइन करना चालू करें कि टोटल वर्क कितना था, टोटल वर्क हम चाहे छह पुरुष से डिफाइन करें चाहे पांच महिलाओं से डिफाइन करें, चलो हम पुरुष से डिफाइन कर देते हैं। छह दूनी बारह, बारह यूनिट कितना हो गया, बारह। छह पुरुष दो दिन काम करते हैं तो छह दूनी बारह, बारह यूनिट के लिए जो वेज मिल रहा है चौदह हजार आठ सौ बीस रुपए वेज मिल रहा है। ध्यान से देखिएगा। अब पूछा क्या है, एक दिन में चार महिलाएं और छह पुरुष, एक दिन में चार महिलाएं और छह पुरुष, इसको आप महिलाओं में कर लीजिए, महिलाओं में करेंगे तो इसको बारह यूनिट जैसे हमने निकाली, ये पुरुष के रेस्पेक्ट में है। अगर ये महिला के रेस्पेक्ट में निकालेंगे तो कैलकुलेशन आगे वाला थोड़ा आसान हो जाएगा। इसको महिला के रेस्पेक्ट में कर देते हैं, महिला के रेस्पेक्ट में कर लेते हैं। अगर हम मान लें पांच महिलाएं दो दिन में काम कर रही हैं तो महिलाओं का अगर गुणा करें तो दस यूनिट वर्क हो जाएगा। महिलाओं के लिए दस यूनिट वर्क चौदह हजार आठ सौ बीस रुपए में हो रहा है। फिर बाद में बोल रहा है कि एक दिन में चार महिलाएं और छह पुरुष, देखो चार महिला हैं और छह पुरुष, जो छह पुरुष हैं वो कितनी महिलाओं के इक्वल हैं, पांच महिलाओं के इक्वल है। तो चार महिलाएं हैं, चार वुमेन लिया हुआ है, जो छह पुरुष लिया है उनको पांच महिलाएं कर लें, हम पांच महिलाएं कर लें। जो छह पुरुष है वो पांच महिलाओं के इक्वल है, इतना ही काम करते हैं। तो दूसरे वाले केस में हमने चार महिलाएं तो ली ली, लेकिन जो छह पुरुष और अतिरिक्त काम कर रहे हैं उनको भी महिलाओं में कन्वर्ट कर लिया। छह पुरुषों का काम पांच महिलाओं के बराबर है। तो अब कितने हो गई, चार पांच नौ महिलाएं हो गई। कितने दिन काम कर रही हैं, एक दिन काम कर रही हैं। इन, इनका वेज कितना होगा इतना पूछा जा रहा है। तो कितना यूनिट काम हो जाएगा, पांच चार नौ यूनिट काम हो जाएगा, नौ यूनिट काम हो जाएगा। एक यूनिट की वैल्यू निकालेंगे तो चौदह सौ बयासी हो जाएगा, नौ यूनिट की वैल्यू निकालेंगे तो चौदह सौ बयासी गुणे नौ हो जाएगा।
अब ध्यान से देखोगे तो नौ दूनी अट्ठारह यूनिट डिजिट से ही आपका ऑप्शन निकल जाएगा, ऑप्शन ए। आपको गुणा करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, गुणा करना है तो गुणा कर लीजिएगा। नौ दूनी अट्ठारह, यूनिट डिजिट में आठ एक ही आ रहा है तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। समझ में आया बात? यहाँ तक तो वो बेसिक सी वाली बात थी यार, छह पुरुष और पांच महिलाएं दो दिन में चौदह सौ अस्सी रुपए कमाती है, तो छह पुरुष का काम जो है पांच महिला, यहाँ या लगा हुआ ना, तो या का मतलब है छह पुरुष पांच महिलाओं के बराबर है। इस छह पुरुष को पांच महिलाओं में कन्वर्ट कर लो। यहाँ पांच महिलाओं का दो दिन का काम मतलब दस यूनिट का काम चौदह हज़ार आठ सौ बीस रुपये है, तो यहाँ नौ महिलाओं का एक दिन का काम कितना हो जाएगा, चौदह सौ बयासी गुणे नौ, और यूनिट डिजिट से कैलकुलेट करोगे ऑप्शन ए आपको मिल जाएगा। इसके बाद अगला सवाल है, जरा ध्यान से देखिएगा। ए प्रतिदिन आठ घंटे काम करता है और छह सौ बीस रुपये कमाता है। बी प्रतिदिन छह घंटे काम करता है और तीन सौ साठ रुपये कमाता है। ए और बी की प्रतिदिन की मजदूरी का अनुपात क्या होगा यदि वो अब प्रतिदिन सात घंटे काम करते हैं? ए प्रतिदिन आठ घंटे काम कमा सॉरी आठ घंटे काम करता है और छह सौ चालीस रुपये कमाता है। यहां से मैं अगर यूं कहूं, ध्यान से देखिएगा कि ए आठ घंटे काम करता है तो मान लो ए की इफिशियंसी कुछ ए है, ए की इफिशियंसी ए है और वो आठ घंटे काम करता है तो टोटल काम कितना हो जाएगा, आठ ए। और इसको इस काम के लिए मतलब इतने काम के लिए कितना पैसा मिलता है, छह सौ चालीस रुपये मिलता है। जबकि बी की बात करें तो बी की अगर इफिशियंसी बी है और ये छः घंटे प्रतिदिन काम करता है तो इसकी जो दैनिक मजदूरी है वो तीन सौ साठ रुपये है, तीन सौ साठ रुपये। ए और बी की प्रतिदिन की मजदूरी का अनुपात क्या होगा यदि वो प्रतिदिन सात घंटे काम करते हैं, प्रतिदिन सात घंटे काम करते हैं तो उनकी मजदूरी का अनुपात क्या होगा। ये बहुत ही सिंपल है, ये बहुत ही सिंपल ऐसे है कि ये देखो ये आठ घंटे की कीमत इतनी है तो सात घंटे की कितनी होगी। आप इसको ऐसे निकाल लो कि आठ घंटे की मजदूरी छः सौ चालीस रुपये है तो सात घंटे की मजदूरी की कीमत कितनी हो गई, छः सौ चालीस बटा आठ गुणे सात, ये कितना हो गया, आठ बटे चौंसठ, तो ये हो गया आठ सत्ते छप्पन या एट्टी गुणे सेवन लिख दो सीधे सीधे। इसका कितना हो जाएगा, छः घंटे की मजदूरी की कीमत छः सौ चालीस रुपये है तो एक घंटे की मजदूरी की कीमत साठ हो जाएगी और सात घंटे की मजदूरी साठ गुणे सात हो जाएगी। पूछा इन दोनों का अनुपात क्या होगा, तो अस्सी गुणे सात अनुपात सिक्सटी गुणे सात, ये हो गया, सात सात से कट गया, ये जीरो ये जीरो से कट गया, फिर अगर आप दो से काटोगे तो दो चौका आठ, दो तीन छः, चार अनुपात तीन का अनुपात होगा इनकी मजदूरी का। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। इतना ही सिंपल क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन में कोई दम नहीं था। अगला सवाल ध्यान से देखो, ए और बी को एक साथ काम का तेरह बटा पंद्रह हिस्सा करना है और बी और सी को एक साथ काम काम के ग्यारह बटा बीस भागों को करना है। यदि ए और सी की मजदूरी के बीच का अंतर छिहत्तर सौ रुपये है तो ए, बी और सी की कुल मजदूरी क्या है।
ए और बी को एक साथ काम का तेरह बटा पंद्रह हिस्सा करना है, बी और सी को एक साथ काम का ग्यारह बटा बीस भाग को करना है। यदि ए और सी की मजदूरी के बीच का अंतर छिहत्तर सौ रुपये है तो ए और बी और सी की कुल मजदूरी क्या होगी? देखो इसमें ज़्यादातर जो सेक्शन होता है वो तो आपका टाइम एंड वर्क का है, वेजेस तो बाद में आता है जब आप उनके द्वारा किया गया टोटल काम का रेशियो निकाल लो या उनकी इफिशियंसी का रेशियो निकाल लो। तो जो भी डेटा दिया रहता है उस डेटा से हमेशा आपको उनके टोटल काम या तो निकालना होता है या तो उनकी इफिशियंसी के रेशियोज निकालने होते हैं। अगर जैसे मैं बोलूँ आपको कि A plus B, A plus B एक साथ काम का तेरह बटे पंद्रह हिस्सा करते हैं, तो ए प्लस बी की जो मजदूरी होगी, अगर टोटल मजदूरी पंद्रह है, अगर टोटल मजदूरी पंद्रह है तो ए प्लस बी की मजदूरी कितनी होगी, तेरह होगी। बी प्लस सी की ध्यान से देखिए, बी प्लस सी की मजदूरी कितनी होगी, ग्यारह बटा बीस होगी, ग्यारह बटा बीस होगी। ये तेरह बटा पंद्रह ऐसे सीधे सीधे लिख लो। अब एक काम करो कि आप ये मान लो कि जो टोटल वर्क है, जो टोटल वर्क है वो एक सौ बीस है। एक सौ बीस क्यों लिया हमने, पंद्रह और बीस का जो है वो ले लिया, या साठ ले लो। टोटल वर्क कितना है, साठ। टोटल आप मान लो काम ही साठ है, तो ए प्लस बी ने कितना काम किया, इसका तेरह बटा पंद्रह हिस्सा किया, पंद्रह चौका साठ, तेरह चौका बावन, बावन यूनिट काम किया, इसका तेरह बटा पंद्रह निकाल लिया। बी प्लस सी ने की, कितना किया, ग्यारह बटा बीस किया, तो बीस तेईस साठ, ग्यारह तेईस तैंतीस यूनिट काम किया, तैंतीस यूनिट काम किया। अब पूछा है यदि ए और सी के मजदूर के बीच का अंतर छिहत्तर हजार रुपए है, यदि ए और सी के मजदूरी के बीच का अंतर, अगर मैं इसको घटा दूं, ध्यान से देखना, ये घटा दूं तो ए के काम में से सी का काम अगर हम घटा दें, ए के काम में से अगर सी का काम घटा दें हम, तो बावन में से तैंतीस आप घटा दोगे तो सत्रह दो उन्नीस बचेगा। ए में से सी का काम अगर घटा दोगे तो ए में से सी का काम घटा के कितना यूनिट काम हुआ, उन्नीस यूनिट काम हुआ। और पूछ के बता क्या रहा है कि ए और सी के मजदूरी के बीच का अंतर, मतलब ए को जो मजदूरी मिली, जो सी को मजदूरी मिली, उसके बीच का अंतर छिहत्तर सौ रुपए है। तो ए ने जो काम किया माइनस सी ने जो काम किया, उसी प्रपोर्शन में तो उसको मजदूरी भी मिलती है। इसका मतलब है इस उन्नीस यूनिट की जो वैल्यू होगी, अगर उसको हम वेज से अगर कंपेयर करें, क्योंकि ये जो काम होता है टोटल ना, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वेज के, तो ये उन्नीस यूनिट जो है ए और सी का जो अंतर है यही छिहत्तर सौ के बराबर होगा। तो एक यूनिट की वैल्यू यहां से निकाल लेंगे, एक यूनिट की वैल्यू निकालोगे तो उन्नीस चौक छिहत्तर, चार सौ आ जाएगा, चार सौ आ जाएगा। अब आपको बताना क्या है, तो ए बी और सी की कुल मजदूरी क्या है, ए बी और सी की कुल मजदूरी क्या है, आपको अलग अलग बतानी है। तो एक यूनिट की वैल्यू चार सौ हो गई है, तो ए प्लस बी की जो वेज हो जाएगी, ए प्लस बी की जो वीज हो जाएगी वो हो जाएगी बावन गुणे चार सौ। अच्छा, ए बी और सी की कुल मजदूरी बतानी है। कुल मजदूरी बतानी मतलब अलग अलग बतानी नहीं है। कुल मजदूरी हमने कितनी मानी थी, साठ यूनिट मानी थी, तो साठ में चार सौ का गुणा कर दो। साठ में चार सौ का गुणा कर दिया तो छः चौको चौबीस, चौबीस हज़ार रुपये इनकी कुल मजदूरी है। टोटल मजदूरी बतानी अलग अलग से नहीं, क्योंकि अलग अलग डेटा निकल नहीं पाएगा, डेटा सफिशिएंट नहीं है। तो पूछा है टोटल मजदूरी कितनी है, टोटल मजदूरी हमने साठ यूनिट मानी थी, यही उसकी साठ यूनिट इसकी टोटल मजदूरी होगी। चलो इसके आगे चलते हैं, इसका अगला सवाल देखते हैं। सचिन अकेले एक काम को पचासी सौ रुपये में आठ से एक बटा दो दिनों में पूरा कर सकता है, लेकिन विष्णु की मदद से काम छह दिनों में पूरा हो जाता है। विष्णु को दिया जाने वाला हिस्सा कितना है? देखो एक बात समझो, सचिन सचिन की बात कर रहे हैं हम। सचिन किसी काम को कितने दिनों में पूरा कर लेता है? आठ से एक बटा दो, मतलब सत्रह बटा दो दिनों में। विष्णु की मदद से काम को छह दिनों में पूरा कर लेता है। विष्णु की मदद से सचिन और विष्णु मिलके इस काम को छह दिनों में पूरा कर लेते हैं। हमें नहीं पता है विष्णु कितने दिनों में इसे अकेला पूरा करेगा, कितने दिनों में अकेला पूरा करेगा हमें नहीं पता। तो हम क्या काम करते हैं, इनका एलसीएम ले लेते हैं। इनका जैसे एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना लेना पड़ेगा हमको, इक्यावन। इससे भाग दोगे तो इसकी इफिशियंसी कितनी आ जाएगी, छः। सत्रह से भाग दोगे सत्रह तिया दो, छः यूनिट आ जाएगी। और इसको एक सौ दो करना पड़ेगा, एक सौ दो करना पड़ेगा, ये हो जाएगा बारह यूनिट। भाग दोगे बारह यूनिट आ जाएगा इसकी इफिशियंसी। अब अगर छः से भाग दोगे तो छः कम छः, छः सत्ते बयालीस, इसकी जो इफिशियंसी टोटल होगी सत्रह यूनिट हो गई। इसका मतलब है कि इसकी इफिशियंसी कितनी रही होगी, बारह, सॉरी पाँच, बारह पाँच सत्रह यूनिट हो गई दोनों के सम की। अब पूछा क्या जा रहा है, विष्णु को दिया जाने वाला हिस्सा कितना है। भाई ये जो मतलब सचिन अगर अकेले किसी काम को करता तो पचासी सौ रुपये में आठ से एक बटा दो दिनों में काम पूरा कर सकता था, लेकिन विष्णु की मदद से काम छह दिनों में पूरा हो जाता है। देखो काम जो मिलेगा वो मिलेगा, देखो भैया पचासी सौ रुपये ही, कितना, पचासी सौ रुपये ही मिलेगा। ये टोटल काम का प्राइस डिसाइड हुआ है। अकेले करता है तो पचासी सौ सचिन को मिल जाता, अब विष्णु की मदद से कर रहा है तो पचासी सौ रुपये बढ़ जाएगा, थोड़ा सचिन में जाएगा थोड़ा विष्णु में जाएगा। किस रेशियो में बचेगा, बारह पाँच सत्रह टोटल यूनिट है, तो सत्रह की यूनिट की जो वैल्यू होगी, अब ये इफिशियंसी का जो टोटल सम होगा वो पचासी सौ रुपये के बराबर होगा। एक की जो वैल्यू निकालेंगे ये हो जाएगा पाँच सौ के, सत्रह पचे पचासी। अब हमको निकालना है विष्णु की, तो विष्णु की इफिशियंसी पाँच है तो इनके इफिशियंसी के रेशियो में बटेगा पैसा, तो पाँच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच की वैल्यू पच्चीस सौ रुपये हो जाएगी। अगर हम यही पूछते जो है कि सचिन को कितना मिलेगा तो बारह पंचे साठ, छः हज़ार रुपये मिलता। विष्णु को कितना मिल, सचिन को कितना मिलता, छः हज़ार रुपये मिलता, और इसको कितना मिलेगा, पच्चीस सौ रुपये मिल जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, बी ऑप्शन होगा कि उसका पच्चीस सौ रुपये का हिस्सा विष्णु को मिल जाएगा। अगला सवाल देखते हैं।
अब अगला सवाल देखिए, ए एक कार्य को 20 दिनों में कर सकता है जबकि बी उसी कार्य को 25 दिनों में कर सकता है। उन्होंने मिलकर काम शुरू किया, कुछ दिनों बाद सी भी उनके साथ जुड़ गया है और इस प्रकार उन सभी ने पूरे कार्य को 10 दिनों में पूरा किया है। इन सभी को कुल 700 रुपये का भुगतान किया गया था। सी का हिस्सा क्या होगा? ये सवाल बहुत ही सरल है। अगर मतलब अगर शुरू से लेक्चर आप पूरा देखते आ रहे हो टाइम एंड वर्क का, आप देखो इसको कैसे सॉल्व कर सकते हो। ए को काम करने में कितना समय लगता है? पूरा करने में 20 दिन लगता है। बी को कितने दिन समय लगता है? 25 दिन लगता है। सी को आपको पता ही नहीं, सी तो बाद में जुड़ रहा है। तो अगर मैं बोलूँ ए और बी टोटल वर्क अगर मैं इनका 100 मान लूँ तो ए की जो एफिशिएंसी हो जाएगी वो 5 हो जाएगी और बी की एफिशिएंसी हो जाएगी 4 हो जाएगी, ठीक है ना। अब क्या बोला जा रहा है कि सी के साथ उन्होंने मिला A plus B plus C, ये सब 10 दिनों तक काम करते हैं, सब 10 दिनों तक काम करते हैं और काम खत्म हो जाता है और इसके लिए उन्हें जो मजदूरी मिलती है वो 700 रुपये मजदूरी मिलती है। तो अगर ए की एफिशिएंसी ए, बी की एफिशिएंसी बी, सी की एफिशिएंसी सी है, 10 दिनों तक काम करते हैं तो A plus B plus C into ten, ये उनका टोटल वर्क हो जाएगा, जिस टोटल वर्क के लिए 700 रुपये दिया गया है। सिंपल सा क्वेश्चन है। ए प्लस बी की एफिशिएंसी आपने निकाल ली है 5 4 9, तो 9 जो है ए की एफिशिएंसी हो गई, तो काम कितना किया 9 इंटू टेन, अगर 10 का गुणा कर ले तो ए प्लस बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इसकी वैल्यू 9 हो जाएगी। सी ने कितना काम किया होगा, सी गुणे दस, सी गुणे दस, तो 90 यूनिट ये काम कर चुके होंगे, 90 यूनिट काम कर चुके होंगे। और जो 700 रुपए मिल रहा है किसके लिए मिल रहा है, 700 रुपए मिल रहा है 100 यूनिट काम करने के लिए, क्योंकि टोटल वर्क ही हमने 100 यूनिट डिफाइन किया है, यही सी के साथ भी मिलकर करना है। तो 90 यूनिट तो ए प्लस बी ने कर लिया, तो बचा हुआ कितना यूनिट काम बचा रह गया, सी के खाते में 10 यूनिट आया, सी के खाते में 10 यूनिट आया कि सी ने 10 यूनिट काम किया है। 100 यूनिट का वेज जो है 700 रुपए है, एक यूनिट का वेज जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 7 रुपए हो जाएगा, 10 यूनिट का वेज हो जाएगा वो 70 रुपए हो जाएगा। तो सी को कितना मिला, 70 रुपए मिला होगा। अगर ये पूछा जाए कि सी की एफिशिएंसी कितनी है, तो सी को 10 यूनिट काम करना है, 10 दिन काम करना है, मतलब हर रोज एक यूनिट काम करना है, मतलब सी की एफिशिएंसी 1 यूनिट हो गई। आपको पैसे बताना था सी को कितना पैसा मिलेगा, सी को 70 रुपए मिलेगा। अगर आपको बताना है जो है ए प्लस बी को कितना मिलेगा, तो ए प्लस बी को 90 यूनिट काम का पैसा मिलेगा तो 6300 रुपये मिलेगा। फिर किस रेशियो में बटेगा, 5 4 के रेशियो में बटेगा, 5 4 9, 9 सत्तर तिरसठ, 7 यूनिट आया है तो सात पन्ना पैंतीस, तीन सौ पचास रुपये इसको मिल जाएगा, और सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस रुपये इसको मिल जाएगा। समझ में आई बात? तो जो डेटा निकालना चाहो इसमें सारा का सारा डेटा आप निकाल सकते हो। इसके बाद अगला सवाल देखो, सिमिलर सवाल है। समीर और पुनीत किसी कार्य को या उसी कार्य को क्रमशः 10 दिनों में और 15 दिनों में पूरा कर सकते हैं। तो समीर काम करता है 10 दिनों में, पुनीत काम करता है 15 दिनों में। ध्यान से देखिएगा, अगर मैं मान लूं कि 10 15 का एलसीएम 30 होता है, टोटल काम 30 है, तो इसकी एफिशिएंसी 3 होगी, इसकी एफिशिएंसी 2 होगी।
वह कार्य पैंतालीस रुपए में आवंटित किया जाता है, मतलब तीस यूनिट का जो वेज है वो पैंतालीस सौ रुपए आवंटित किया जाता है, यही ना। अब ध्यान से देखिएगा, तीन दिनों तक एक साथ काम करने के बाद समीर और पुनीत ने अशोक को शामिल किया। तीन दिन तक इन दोनों ने काम किया। तीन दिन में कितना काम कर लेंगे? तीन गुणे दो, सॉरी तीन प्लस दो पाँच, पाँच यूनिट काम करेंगे तीन दिन तक, तो कितना काम खत्म हो जाएगा? पंद्रह यूनिट काम खत्म हो जाएगा। ध्यान से देखते रहिए, पंद्रह यूनिट काम निपटा लिया। अब उन्होंने क्या काम किया, किसको ऐड कर लिया? समीर को ऐड कर लिया। पंद्रह यूनिट के बाद अब समीर ऐड हो गया यहाँ पे। अब समीर ऐड हो गया और पहले से हमारा नहीं क्या था, तीन दिनों तक एक साथ काम करने के बाद समीर और पुनीत ने अशोक को ऐड किया। किसको ऐड किया? समीर थे, पुनीत थे, अब उन्होंने अशोक को ऐड कर लिया। और कुल काम कितने दिनों तक चला? पांच दिनों तक चला। कुल काम पांच दिनों तक चला। तो ये मान के चलो कि भाई ये तीन दिन तक नहीं, ये दोनों तो पांच दिन तक तो थे ही, तो पांच दिनों में कितना यूनिट काम खत्म कर लिया? तो इन दोनों ने मिलकर पच्चीस यूनिट काम खत्म किया था। बचा हुआ पांच यूनिट काम किसने खत्म किया हुआ है? अशोक ने खत्म किया हुआ है। अशोक ने पांच यूनिट बचा हुआ काम खत्म किया हुआ है। अशोक को कितनी राशि मिलेगी? भाई तीस यूनिट, तीस यूनिट का जो वेज है वो पैंतालीस सौ रुपए है, तो पांच यूनिट का वेज कितना होगा? जीरो जीरो से कट गया, तीन कम तीन, तीन पच्चीस पंद्रह, एक यूनिट की जो वैल्यू है वो एक सौ पचास रुपये है, इसका वेज इतना है, तो पांच यूनिट का वेज कितना हो जाएगा? पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, सात सौ पचास रुपये हो जाएगा। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इतना ही आसान, इतना ही सिंपल क्वेश्चन था। अगर आपको टाइम एंड वर्क की बेसिक्स अगर आती है, अगर आपने इससे पहले के लेक्चर सारे अच्छे से सीख रखे हैं, तो इन क्वेश्चनों में कोई दम नहीं है। एक क्वेश्चन आया था इस तरीके का आपका एमटीएस के एग्जाम में कि एक श्रमिक की मजदूरी दर में प्रति घंटा साढ़े बारह परसेंट की वृद्धि होती है, लेकिन प्रति सप्ताह काम किए गए घंटों की संख्या में दस परसेंट की गिरावट आती है। यदि चालीस घंटे के एक सप्ताह के लिए उसकी मूल साप्ताहिक मजदूरी अड़तीस हज़ार चार सौ रुपये है, तो उसकी कुल साप्ताहिक मजदूरी में प्रतिशत वृद्धि ज्ञात कीजिए। इसमें सक्सेसिव लगा के आप निकाल सकते हो, ध्यान से देखना। ये साढ़े बारह परसेंट जो दिया हुआ है, साढ़े बारह परसेंट वन बाई एट के बराबर होता है। एक श्रमिक की मजदूरी दर में प्रति घंटा इतने की वृद्धि होती है। वन बाई एट का मतलब है कोई चीज़ आठ थी तो वो आठ से बढ़ के नौ हो गई, आठ से बढ़ के नौ हो गई। लेकिन बात हो रहा है कि दस परसेंट की गिरावट हो रही है। दस परसेंट का मतलब हो गया वन बाई टेन, तो कोई चीज़ दस की थी वो घट के कितनी की हो जा रही है, नौ की हो जा रही है। तो मैं अगर ओवरऑल सक्सेसिव लगा के देखूं तो अगर अस्सी की चीज़ है तो कितने में हो जा रही है, इक्यासी में हो जा रही है। वृद्धि ओवरऑल कितने की हो रही है, वन पे हो रही है, और कितने पे हो रही है, एट्टी पे हो रही है। तो परसेंटेज यहाँ से निकल जाएगा, जीरो से जीरो कट गया, और दो पंचे दस, दो चौका आठ, चार से भाग दो के चार एक कम चार, चार दूनी आठ, इतना परसेंट। One point two five percent जो है ये आपका क्या होगा, ओवरऑल वृद्धि होगी। कुल साप्ताहिक मजदूरी में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी, one point two five percent की वृद्धि होगी। अच्छा, ये सक्सेसिव लगाना तो हमने इससे पहले ही सारे चैप्टर में सीख लिया है कि अगर कोई चीज़ बढ़ रही है, कोई चीज़ घट रही है, तो इफेक्टिव कितना बढ़ेगा या कितना घटेगा, इसके लिए हम सक्सेसिव मेथड को अप्लाई करते हैं। और इसकी बेसिक्स बहुत पहले ही आपको सिखाई गई थी। अब यहाँ मत बोलना कि सर कैसे हुआ, इसके लिए आपको पिछले चैप्टर्स पूरे देखने पड़ेंगे और फिर देख के यहाँ पे आओगे तो ये काम आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा।
एक सवाल और है आज के दिन, अच्छा नहीं है, खत्म हो गया है, चलो कोई बात नहीं, खत्म हो गया तो ये आपके वर्क एंड वेजेस से रिलेटेड ऑलमोस्ट सारे कंसेप्ट कवर हो गए। मिसलेनियस सब बहुत सारे क्वेश्चन होंगे जो आप किसी भी किताब से, किसी भी प्रैक्टिस बुक से, किसी भी प्रीवियस ईयर से लगा सकते हो। I don't think कि जितना टाइप मैंने पढ़ाया उस टाइप के बियॉन्ड कोई टाइप आपको मिलेगा। किस मतलब अगर आप शुरू से टाइम एंड वर्क का पूरा लेक्चर देखोगे तो आपका पूरा का पूरा इंटायर कंसेप्ट कवर हो गया होगा। अब क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने के बाद अगर कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा हो तो कमेंट सेक्शन में मेरे को क्वेश्चन जो है पेश करना, मैं उसके सोल्यूशन जरूर आपको बताऊंगा। तो अभी की इस वीडियो में इतना ही, अगले लेक्चर में एक नया चैप्टर लेके मिलूंगा। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए, मेहनत करते रहिए। सीजीएल 2024 का एग्जाम सबको फोड़ना है।